नमस्कार दोस्तों, री एजुकेशन प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। और पूर्व में जैसा कि निर्धारित टॉपिक मौलिक अधिकार का रहा है और पुनः उसी टॉपिक को हम आज कंटिन्यू करेंगे। पूर्व के लेक्चर में हम लोगों ने समानता के अधिकार यानी कि अनुच्छेद 14 से लेकर के 18 पर चर्चा किया हुआ था। तो आज हम उसी के अगले मौलिक अधिकार यानी कि स्वतंत्रता के अधिकार पर चर्चा करेंगे, जिसका उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 से लेकर के अनुच्छेद 22 के अंतर्गत किया गया है। तो इस पर कई तरीके के सवाल भी परीक्षा में पूछे जाते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, तो इसलिए आज के इस लेक्चर में हमने इसको निर्धारित किया है और इस पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो अनुच्छेद 19 के अंतर्गत जैसा कि पूर्व में अधिकारों की जब हम बात कर रहे थे तो वहाँ पर इस भाग के अंतर्गत 7 प्रकार के अधिकार दिए गए थे, जिसे 44वां संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के माध्यम से संपत्ति के अधिकार को समाप्त किया गया था, तो 6 अधिकार बचे थे। उसी तरीके से स्वतंत्रता के अंतर्गत 7 प्रकार के अधिकार मूल रूप में दिए गए थे, जिसे 44वां संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के माध्यम से समाप्त कर दिया गया और वर्तमान समय में अनुच्छेद 19 के अंतर्गत 6 प्रकार की स्वतंत्रताएं दी गई हैं। तो ये अनुच्छेद 19 के अंतर्गत 1 में पार्ट 1 के अंतर्गत 6 प्रकार की स्वतंत्रता की चर्चा की गई है। तो पहले में है विचार और अभिव्यक्ति, विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता ए के अंतर्गत है। विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का तात्पर्य है कि कोई भी व्यक्ति किसी विषय पर विचार का तात्पर्य उसके बारे में सोच सकता है, मनन कर सकता है, और अभिव्यक्ति का मतलब उसको बोलना, कहना। तो यह एक ऐसा अधिकार है जिसके माध्यम से भारत के नागरिकों के लिए, भारत के रहने वाले लोगों के लिए ये व्यवस्थाएं दी गई हैं कि वह किसी भी विषय पर सोच सकते हैं, उसे अभिव्यक्त कर सकते हैं। अभिव्यक्ति के अंतर्गत जो है कई भी प्रकार के अभिव्यक्ति के माध्यम हो सकते हैं, जैसे मीडिया हो गया, प्रेस हो गया, इसी तरीके से टेलीविज़न है, रेडियो है, कई प्रकार के माध्यम हैं जिसको जहाँ से भी संभावनाएं बनती हैं वह उन विषयों पर अपने विचार अभिव्यक्त कर सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों की व्याख्या अनुच्छेद 19(1)(a) के अंतर्गत किया गया है। तो यह किसी भी प्रकार के जो है लोकतांत्रिक देश में एक मानव मूल्यों को स्थापित करने की दिशा में बहुत ही महत्वपूर्ण ये जो है प्रावधान है, जिसके माध्यम से कोई भी व्यक्ति इस विषय पर, किसी भी विषय पर शासन सत्ता के संदर्भ में कोई कानून बनाया जाता है, उसके संदर्भ में कोई रीति रिवाज है, उसके संदर्भ में सोच सकता है और वो बोल सकता है। इसी को विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता कहा जाता है। इसका सबसे महत्वपूर्ण माध्यम जो है वो मीडिया होता है। मीडिया के अंतर्गत दोनों ही प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया दोनों को शामिल किया जा सकता है। प्रिंट मीडिया के अंतर्गत अखबार सबसे जो है कारगर चीज है और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अंतर्गत आपका रेडियो हो गया, टेलीविज़न हो गया। रेडियो तो एक ऐसा प्लेटफॉर्म है बेसिकली जो ऐसे भी व्यक्ति के लिए एक्सेसिबल होता है, ऐसे भी व्यक्ति के लिए जो है पहुंच योग्य होता है सूचनाओं का, जो पढ़े लिखे भी नहीं होते हैं। तो इस तरीके से विचारों और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, लेकिन इस पर जो है राष्ट्र की एकता, अखंडता और इसी तरीके से सदाचार, नैतिकता के आधार पर प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं जब ऐसा करना आवश्यक हो जाए। कहने का तात्पर्य यह है कि विचारों और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता सकारात्मक है, यह नकारात्मक नहीं है, ये असीमित नहीं है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो स्वतंत्रता के संदर्भ में है कि विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता असीमित नहीं है, इस पर रीजनेबल, विवेकपूर्ण ढंग से नियंत्रण और अंकुश लगाया जा सकता है। तो इस तरीके से विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता इसमें कही गई है। दूसरा है बी, इसी अनुच्छेद के अंतर्गत बी में जो है चर्चा किया गया है शांतिपूर्वक सम्मेलन करने की स्वतंत्रता। शांतिपूर्वक सम्मेलन, शांतिपूर्वक सम्मेलन करने की स्वतंत्रता। कहने का मतलब यह है कि किसी एक स्थान पर 100, 50, 200 लोग एकत्रित हो सकते हैं, किसी विषय पर विचार विमर्श कर सकते हैं और इसी तरीके से अभिव्यक्त कर सकते हैं। ये भी इसी से जुड़ा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे जब आएंगे कोई व्यक्ति अभी विचार और अभिव्यक्ति की जो बात आती है तो शांतिपूर्वक सम्मेलन का तात्पर्य यह है कि यह शांतिपूर्वक होना चाहिए, इसमें हिंसा की भावना नहीं होनी चाहिए और यह निरायुध यानी कि आयुध के साथ, यानी कि हथियार, गोले, बारूद इत्यादि की बात नहीं होना चाहिए, क्योंकि यह लोकतांत्रिक मूल्यों के विरुद्ध है। क्योंकि लोकतांत्रिक शासन प्रणाली वाले देश में प्रत्येक व्यक्ति को अपने विचार अभिव्यक्त करने के लिए अवसर दिया जाता है, शांतिपूर्वक विचार अभिव्यक्त कर सकते हैं और अपने व्यक्तित्व का विकास कर सकते हैं। तो इसमें हथियार इत्यादि की बात नहीं कही गई है, हथियार, गोला बारूद नहीं होना चाहिए और इसी तरीके से ये हिंसक नहीं होना चाहिए। तो ये बातें यहाँ पर की गई हैं। लेकिन इस पर भी जो है उसी पूर्व की तरह से राष्ट्र की एकता, अखंडता, यातायात एवं संचार, जैसे किसी ऐसे स्थल पर अगर आप सम्मेलन कर रहे हैं जिससे देश की यातायात व्यवस्था प्रभावित हो सकती है या होने की आशंका उत्पन्न होगी तो उस पर रोक लगाया जा सकता है। कहने का तात्पर्य इन सभी बातों की पृष्ठभूमि में यह है कि ये सारी चीजें आपको इस तरीके से करना है कि अपने व्यक्तित्व का विकास कीजिए, लेकिन दूसरे का कार्य इसमें प्रभावित और बाधित नहीं होना चाहिए। कहने का तात्पर्य यह है कि शांतिपूर्वक सम्मेलन कीजिए, अपनी बात रखिए और किसी के कार्य में कोई बाधा उत्पन्न न कीजिए। इसी तरीके से सी के अंतर्गत है शांतिपूर्वक सम्मेलन करने के बाद जो है इसमें संघ या संगठन, संघ या जो है संगठन इत्यादि बनाने की बात कही गई है। कि भारत के नागरिकों के लिए व्यवस्था है कि सी के अंतर्गत कि वह कोई भी अपने उद्देश्यों को पूरा करने के लिए, किसी समूह के उद्देश्यों को पूरा करने के लिए कोई भी संघ या संगठन बना सकता है। जैसे राजनीतिक दल हो गए, कोई वाणिज्यिक संगठन हो गया, छात्र संघ हो गया, इसी तरीके से श्रमिकों का कोई संघ हो गया, किसानों का कोई संघ हो गया। तो ये सारे संगठन भी बनाने का अधिकार यहाँ से उनको मौलिक अधिकार के रूप में प्राप्त होता है, जिस पर किसी भी प्रकार के अनुचित या गलत तरीके से नियंत्रण नहीं लगाया जा सकता। लेकिन यह भी पूर्व की तरह से जो है राष्ट्र की एकता, अखंडता, सदाचार, नैतिकता के आधार पर इसमें प्रतिबंध लगाया जा सकता है जब राज्य को ऐसा करना आवश्यक हो जाए। तो इस तरीके से संघ और संगठन बनाने की स्वतंत्रता दी गई है। डी पर हम लोग आते हैं। इसके अंतर्गत जो है भ्रमण करने की, भारत के किसी भी क्षेत्र में जो है जाने, घूमने, टहलने, भ्रमण करने की स्वतंत्रता दी गई है। लेकिन इस पे ये प्रतिबंध लगाया गया है कि आम लोगों के हित और अनुसूचित जनजातियों के हित के आधार पर इस पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। दो प्रकार के प्रतिबंध हैं, एक तो आम लोगों का हित है, एक अनुसूचित जनजातीय लोगों का हित है। ये बेसिकली इसलिए दिया गया है कि अगर कहीं पर ऐसा भ्रमण किया जाता है, जैसे अंडमान निकोबार द्वीप समूह या इसी तरीके से वहाँ पे संपन्न, जरवा और ऐसी कई जनजातियां हैं जिनकी अपनी विशेष प्रकार की कल्चर है, और अगर कोई भी व्यक्ति वहां पर जाता है तो उनके कल्चर में कहीं ना कहीं हस्तक्षेप माना जाता है जो लोकतांत्रिक मूल्यों, मानवीय मूल्यों के अनुकूल नहीं होता है। तो उन सभी बातों पर, इन दोनों आधारों पर प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं, यानी कि भ्रमण किया जा सकता है लेकिन वो किसी दूसरे व्यक्ति को प्रभावित किए बगैर। ई, इसके अंतर्गत निवास की स्वतंत्रता दी गई है कि भारत के किसी क्षेत्र में जो है जाकर के निवास किया जा सकता है, लेकिन ये दोनों ही बातें यहाँ पर भी कॉमन है, इन्हीं दोनों आधारों पर इसमें भी लगाया जा सकता है प्रतिबंध की वो आम लोगों के हित और अनुसूचित जनजातियों के हित उससे प्रभावित न हो रहे हों, तो इनके आधार पर यहाँ पर प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। और यफ के अंतर्गत संपत्ति की बात की गई थी, लेकिन उसे अब समाप्त कर दिया गया है, तो इसलिए ये समझिए कि निरसित है, डिलीटेड है। और जी की बात आती है, जी के अंतर्गत जो है कोई वृत्ति, व्यवसाय या कारोबार, ये शब्द जो है संवैधानिक रूप से प्रयोग किया गया है, इसलिए यहाँ पर उल्लेख कर दिया जा रहा है। कोई भी वृत्ति, व्यवसाय या कारोबार, कोई भी वृत्ति, व्यवसाय या कारोबार, कहने का मतलब यह है कि कोई भी व्यक्ति अपनी योग्यता के अनुसार, अपनी क्षमता के अनुसार, अपनी कौशल के अनुसार वह ऐसा कोई कार्य कर सकता है जिससे वह अपनी आजीविका को आगे बढ़ा सके। तो इसके आधार पर इसमें कोई भी वृत्ति, व्यवसाय या कारोबार करने की बात कही गई है। अर्थात कोई भी पूर्व की जो सामंतवादी सोच थी कि इस व्यक्ति को, इस जाति को यही कार्य करना है, इस पर रोक लगाया गया है। वो अपनी क्षमता के अनुसार, अपनी रुचि के अनुसार कोई भी कार्य कर सकता है, लेकिन इस कार्य के माध्यम से वो दूसरे को किसी भी प्रकार से क्षति नहीं पहुंचा सकता है। कहने का मतलब इन सभी प्रकार के जो है स्वतंत्रताओं में एक बात तो कॉमन है कि आप अपने विचार के लिए, अपने संतुष्टि के लिए कोई काम कीजिए, अपने विकास के लिए कोई काम कीजिए, अपने परिवार के भरण पोषण के लिए कोई काम कीजिए, लेकिन भरण पोषण के लिए ऐसे कोई भी कार्य आपको नहीं अपनाना है जो कहीं ना कहीं जो है वो अनैतिक दायरे में आता हो, दूसरे के जीवन को प्रभावित करता हो। तो इस पे दो आधारों पर, एक तो यह है कि कोई संवेदनशील जो है एक्टिविटी नहीं की जा सकती है, और दूसरा वो जो है अनैतिक। ये दोनों आधारों पर अगर कोई भी ऐसा कार्य जो अनैतिक है, भाई देह व्यापार और वेश्यावृत्ति जैसी अगर गतिविधियां कहीं किसी समाज में कोई व्यक्ति अपना लेता है तो उस समाज के समरसता, समाज के मूल्यों के वो विरुद्ध माना जाएगा। ऐसी स्थिति में सरकार तत्काल इस पर जो है प्रतिबंध लगा सकता है। और दूसरी बात है संवेदनशील एक्टिविटी, जैसे कहने मतलब खनन से संबंधित कोई उद्योग है, वहां पे कोई हादसे हो सकते हैं, मानव की क्षति हो सकती है, तो इस आधार पर रोक लगा सकता है। इसी तरह के परमाणु ऊर्जा विभाग है, अंतरिक्ष से संबंधित कोई मैटर हो, तो ये सारे एक्टिविटी सरकार अपने नियंत्रण में करती है ताकि समाज में किसी भी प्रकार का हताहत ना हो, किसी भी प्रकार का नुकसान ना हो, किसी भी प्रकार की कोई क्षति ना हो। तो वृत्ति व्यवसाय या कारोबार करने में कोई समस्या नहीं है, बशर्ते कि वो अति संवेदनशील ना हो और अनैतिक ना हो समाज के लिए। इन दोनों आधार पर उस पर नियंत्रण लगाया जा सकता है। तो इस तरीके से आप लोगों ने देखा कि अनुच्छेद 19(1) के अंतर्गत यहाँ पर कितने भी प्रकार की जो है व्यवस्थाएं की गई हैं, जिसके भी माध्यम से लोगों को स्वतंत्रता कई प्रकार से जो है अभिव्यक्त करने का मौका मिलता है। ये भी मौलिक अधिकार के विभिन्न प्रकार के आयामों को व्यक्त करने का एक महत्वपूर्ण अनुच्छेद और माध्यम है। तो अभी 19 के बाद हम लोग चर्चा करते हैं, क्योंकि ये हम चर्चा कर रहे हैं 19 से लेकर के 22 के बीच में, 19 से लेकर के 22 के बीच में। तो 19 के बाद हम लोग चर्चा करेंगे अनुच्छेद 20 पे, दोष सिद्ध के संदर्भ में संरक्षण। दोष सिद्धि के संबंध में, दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, संबंध में संरक्षण। दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण का तात्पर्य यह है कि अगर किसी भी व्यक्ति के ऊपर कोई आरोप लगाए जाते हैं, किसी अपराध में संलिप्त होने की बात कही जाती है, तो वहां पर उसको कुछ संरक्षण दिए गए हैं कि वहां पर मानवीय गरिमा को बनाए रखा जाएगा, अनौचित्यपूर्ण ढंग से उस पर कोई दबाव और कोई प्रेशर नहीं डाला जाएगा। और अनुच्छेद 20 के अंतर्गत यह व्यवस्था की गई है कि किसी भी व्यक्ति को तब तक किसी अपराध के लिए दोषी करार नहीं दिया जा सकता है जब तक कि वह अपराध के समय में प्रचलित किसी भी कानून का कोई उल्लंघन न करता हो। क्योंकि जब कोई कानून ही नहीं बना होगा उसके संदर्भ में, तो उसके लिए उसको कोई दंड नहीं दिया जाएगा। ये नहीं है कि सन 2010 में कोई गतिविधि हुई हो किसी व्यक्ति के माध्यम से और 2021 में आज की डेट में आकर के कोई कानून बने तो वह उसको रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट, भूतलक्षी प्रभाव जिसको कहा जाता है, भूतलक्षी प्रभाव एक शब्द यहाँ पर आया, इसको मैं देख लेता हूँ। भूतलक्षी कहने का मतलब यह है कि किसी भी प्रकार के नियम का पूर्व, जैसे कि वो आज की डेडलाइन पर 2021 में बनाया जाता है और वो जाकर के यहाँ से लागू होता है, 10 से लागू होता है, तो ये कहा जाएगा कि वह कानून भूतलक्षी प्रभाव के रूप में क्रियान्वित हो रहा है। इसी को भूतलक्षी प्रभाव या रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट उसको कहा जाता है। तो ये व्यवस्थाएं होती हैं और इसके संदर्भ में बताया गया है कि इस तरीके के कोई भी अपराध के संदर्भ में उसे दोषी करार नहीं दिया जाएगा जब तक कि वह उस अपराध के समय में किसी प्रचलित कानून का उल्लंघन न करता हो। इसी में अगली बात कही गई है, एक में वो बात कही गई, दूसरे में ये कहा गया है कि किसी भी अपराध के लिए किसी भी व्यक्ति को दो बार दंड नहीं दिया जा सकता। भाई अपराध अगर एक बार किया है तो आपको दो बार क्यों अपराध दंड दिया जाएगा? तो निश्चित तौर पर यह एक मानवीय मूल्यों के अनुरूप भी है कि अगर एक बार कोई भी अपराध हो गया तो उसके लिए एक ही बार उसको दंड दिया जाएगा। इसी तरीके से अगले खंड में, इसी अनुच्छेद के अगले खंड में कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को अगर कोई अपराध हुआ है या तथाकथित अपराध में उसे कोर्ट के समक्ष पेश किया जाता है या किसी भी समिति या किसी भी जांच दल के समक्ष लाया जाता है, तो निश्चित तौर पर उसे स्वयं अपने विरुद्ध कोई भी बात कहने या गवाही देने के लिए उसे बाध्य नहीं किया जाएगा। तो इसमें किसी अपराध होने के संदर्भ में विभिन्न प्रकार से व्यक्ति के मूल्यों को बनाए रखने का प्रयास किया गया है, जो मौलिक अधिकार के एक महत्वपूर्ण भाव को यहाँ पर अभिव्यक्त करता है। तो इस तरीके से आपने देखा कि अनुच्छेद 20 के अंतर्गत दोष के संदर्भ में ऐसी बातें कही गई हैं। अभी हम आते हैं अनुच्छेद 21 पर। अभी हम स्वतंत्रता के विभिन्न आयामों का अध्ययन कर रहे हैं और अनुच्छेद 21 पर हम लोग चर्चा करेंगे। प्राण और दैहिक स्वतंत्रता से दो शब्द यहाँ पे इंपॉर्टेंट आ रहे हैं। एक तो प्राण आ रहा है, यौन दैहिक, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया से ही वंचित किया जाएगा। अर्थात प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से किसी भी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया को छोड़कर किसी अन्य तरीके से प्रभावित नहीं किया जा सकता। कहने का मतलब, प्राण का मतलब होता है लाइफ है, लाइफ, किसी भी व्यक्ति का प्राण का मतलब लाइफ है, जीवन है, और दैहिक का मतलब उसके जो है बॉडी से है।
जो हमको किसी भी व्यक्ति के रूप में सामने दिखाई पड़ता है वो दैहिक होता है। प्राण का मतलब उसकी अंतरात्मा, उसका जीवन, उसकी लाइफ की बात है। तो यहाँ पर मानवीय गरिमा को नजदीक से संविधान निर्माताओं ने देखने का प्रयास किया और उसको इस अनुच्छेद के माध्यम से स्थापित करने का भरसक प्रयास किया गया है। यानी कि प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया को छोड़कर किसी अन्य माध्यम से स्थगित नहीं किया जा सकता, छेड़छाड़ नहीं किया जा सकता है। तो इसके संदर्भ में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता को लेकर के, किसी व्यक्ति की गिरफ्तारी को लेकर के, समय समय पर व्यक्ति से संबंधित मानवीय मूल्यों को स्थापित करने को लेकर के कुछ मांगे होती रही हैं, जिस पर कोर्ट के कुछ इंटरप्रिटेशन रहे हैं, कुछ न्यायालयी व्याख्या और निर्वचन रहे हैं, जिसको हमें यहाँ थोड़ा सा देखना आवश्यक होगा। इसमें गोपालन केस एक हुआ था, गोपालन केस हुआ था, गोपालन केस। तो गोपालन केस 1950 में हुआ। तो इसमें यह बताया गया कि जो ये व्यवस्थाएं संरक्षण की दी गई हैं, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से विधि की स्थापित प्रक्रिया को छोड़कर किसी तरीके से नहीं किया जा सकता। तो इसमें यह बताया गया कि अगर कोई कार्यपालिका से संबंधित कोई आदेश इस तरीके से आता है तो उसी मामले में छूट होगा कि अगर कोई सरकार कोई एक्टिविटी कर देती है, किसी को गिरफ्तार करने का प्रयास करती है तो वहां पे छूट होगा, लेकिन विधि द्वारा यानी कि संसद अगर कोई कानून ऐसा बनाता है तो उससे छूट नहीं होगा, अर्थात संसद के द्वारा कोई किया जा सकता है। लेकिन मेनका गांधी 1978 मील का पत्थर केस माना जाता है व्यक्ति की गरिमा और मूल्यों को स्थापित करने के संदर्भ में। मेनका गांधी केस 1978, इस प्रकरण में कोर्ट ने यह व्याख्या किया कि न केवल कार्यपालिका एग्जीक्यूटिव बल्कि न केवल कार्यपालिका बल्कि विधायिका के द्वारा भी कोई ऐसा कानून बनाया जाता है जो व्यक्ति के मानवीय मूल्यों के विरुद्ध है तो उसे नैसर्गिक न्याय के सिद्धांत पर अवैध घोषित करार दिया जाएगा। अर्थात मेनका गांधी केस में 1978 ईस्वी में इस अनुच्छेद का न्यायालय के द्वारा नैसर्गिक न्याय के सिद्धांत पर व्याख्या और निर्वचन किया गया और यह बताया गया कि अगर कार्यपालिका के द्वारा या संसद के द्वारा कोई भी ऐसी गतिविधि, एक्टिविटी या कोई नियम, रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए जाते हैं जो मानवीय मूल्यों के विरुद्ध है तो वह निश्चित तौर पर अनुच्छेद 21 का उल्लंघन माना जाएगा और वह उस सीमा तक स्वतः घोषित शून्य होगा, शून्य घोषित होगा जहां तक वह प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता मानवीय मूल्य और मानवीय गरिमा के सिद्धांतों के विरुद्ध जाएगा या वहां तक वो टकराव की स्थिति में जाएगा। तो इस तरीके से गोपालन केस और मेनका गांधी केस के मामले से मानवीय मूल्यों को स्थापित करने तथा इस तरीके से कार्यपालिका एवं संसद के द्वारा किए जाने वाले किसी भी प्रकार के अतिरिक्त कार्य जिससे कि मानवीय मूल्य और व्यक्ति की गरिमा प्रभावित होती है उसे रोका गया, अवैध घोषित किया गया। तो ये थी व्याख्या प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के संदर्भ में, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है।
अभी हम इसके बाद आगे अनुच्छेद 22 पर चर्चा करते हैं, जो अपने स्वरूप में मौलिक अधिकारों को एक अलग अर्थ में जो है व्याख्यायित करता है, उसको अभिव्यक्त करने का प्रयास करता है। और ध्यातव्य है कि अनुच्छेद 21 के अंतर्गत जो प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता है, इसकी व्याख्या करने के दौरान विभिन्न प्रकार के मामलों में कोर्ट ने यह भी व्याख्या दिया है कि कुछ ऐसे अधिकार हैं जो अनुच्छेद 19 या अनुच्छेद 20 या 21 में शामिल नहीं हो पाए हैं, तो अगर वो भी आते हैं इसमें, जैसे शिक्षा का अधिकार है, इस तरीके स्वास्थ्य का अधिकार, पर्यावरण की शुद्धता का अधिकार है, स्वच्छ वायु का अधिकार, ये सभी अधिकार एक व्यक्ति के जो है अधिकार हैं और राज्य को इसे स्थापित करने का, इसे पूरा करने का प्रयास करना होगा। तो इस तरीके से देखा जाए तो अनुच्छेद 19 के अंतर्गत इन सारी चीज़ों की व्याख्या की गई है, सॉरी 19 अनुच्छेद 21 के अंतर्गत इन सभी चीज़ों की व्याख्या की गई है। अभी 21 का अनुच्छेद 21 का ये 86वां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के माध्यम से एक नया अनुच्छेद जोड़ा गया, जिसमें शिक्षा को मौलिक अधिकार का दर्जा दे दिया गया, शिक्षा को मौलिक अधिकार का दर्जा दे दिया गया। अब इसमें ये बताया गया कि 6 से 14 वर्ष के आयु के बच्चों को राज्य मौलिक अधिकार के रूप में शिक्षा उसे प्रदान करेगा। प्रत्येक 6 से 14 वर्ष के आयु के बच्चों को यह मौलिक अधिकार है कि वह निःशुल्क रूप में शिक्षा प्राप्त करे। इसी 86वें संविधान संशोधन के माध्यम से 45, आपको ध्यान होना चाहिए कि जब हम नीति निर्देशक तत्व पढ़ते हैं तो 45 में पूर्व में यही 6 से 14 वर्ष के आयु के बच्चों को शिक्षा निःशुल्क रूप में देने का राज्य प्रयास करेगा। क्योंकि पहले वहां पर प्रयास किया जाता था, लेकिन अब उसको मौलिक अधिकार दे दिया गया। तो अब ये जो 6 से 14 की बात थी, अब इसको हटा करके इसे 21 में कर दिया गया। 45 में यह कहा गया कि 0 से 6, अब यहाँ पर आ गया कि 0 से 6 वर्ष के आयु के बच्चों को शिक्षा के लिए पर्याप्त अवसर प्रदान करने के लिए जो है राज्य प्रयास करेगा। राज्य को यह प्रयास करना कि 6 से 14 वर्ष के आयु के बच्चों को शिक्षा की व्यवस्था किया जाए। मतलब यहाँ पर इसे मौलिक अधिकार कर दिया गया और इनको जो है एक ऐसा माहौल पैदा किया जाएगा ताकि वो शिक्षा के लिए हो सके। इसी तरीके से अनुच्छेद 51 का इसी के माध्यम से 11वां मौलिक कर्तव्य, ये तीनों ही जो व्यवस्थाएं अनुच्छेद 21 का, 45 और 51 का 86वां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 से प्रभावित होते हैं, एक अलग प्रकार की व्यवस्था करते हैं। और इसमें ये संरक्षकों के लिए या अभिभावक जिसको कहा जाता है, पिता या संरक्षक, जो भी होंगे वो अपने बच्चों या अपने पाल्यों को, जिनका वो पालन पोषण कर रहे हैं, उनको शिक्षा का पर्याप्त अवसर प्रदान करेंगे, शिक्षा उन्हें दिलाने का भरसक प्रयास करेंगे। यह प्रत्येक व्यक्ति के कर्तव्य के रूप में जोड़ा गया है। तो इस तरीके से 86वां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के माध्यम से ये अतिरिक्त व्यवस्थाएं की गई हैं भारतीय संविधान के माध्यम से, जिससे शिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में धरातल पर क्रियान्वित किया जा सके। तो अभी हम लोगों ने देखा अनुच्छेद 21 जो कि प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से संबंधित था, और अनुच्छेद 21 का जो कि शिक्षा के रूप में संबंधित है। अनुच्छेद 22 पर हम लोग चर्चा करेंगे गिरफ्तारी एवं निरोध से संरक्षण। गिरफ्तारी एवं निरोध। गिरफ्तारी का मतलब होता है किसी भी एक्टिविटी में अगर पुलिस के द्वारा आपको पकड़ लिया जाता है तो वो गिरफ्तारी कहलाता है। इस तरह के निरोध का मतलब जेल में रख दिया जाना या कहीं भी निरुद्ध कर दिया जाना, तो उसको निरोध कहा जाता है। तो ये दोनों ही शब्द हैं और यहाँ पर इसको दो रूपों में देखा गया है, एक दांडिक होता है और दूसरा है निवारक। दांडिक और निवारक, क्योंकि इसको समझना इसलिए आवश्यक है क्योंकि इसी अनुच्छेद के अगले खंड में हम इन दोनों को पृथक करके व्यवस्थाओं को देखेंगे, इसलिए इसे समझना आवश्यक है कि गिरफ्तारी का मतलब तो आपने समझ लिया, किसी भी व्यक्ति को पकड़ लिया जाना पुलिस के माध्यम से किसी संभावित अपराध में या हुए अपराध के संदर्भ में, तो वो गिरफ्तारी कहलाती है। और जब उसे निरुद्ध कर दिया जाता है, किसी स्थान पर बंद कर दिया जाता है, तो वो निरोध कहलाता है। दांडिक का मतलब किसी भी व्यक्ति द्वारा अपराध हो गया हो तब उसे गिरफ्तार किया जाता है और निरोध में रखा जाता है, उसे निरुद्ध किया जाता है, तो वो दांडिक कहलाता है। इसी तरीके से जब संभावित हो, किसी भी अपराध की संभावना हो कि यह फ्यूचर में ऐसा अपराध किसी व्यक्ति के द्वारा हो सकता है और उसे जो है बंद कर दिया जाए, किसी स्थान पर निरुद्ध कर दिया जाए, तो वो निवारक निरोध कहलाता है। तो इस तरीके से निरोध की भी व्यवस्थाएं दो रूप में हैं। और अनुच्छेद 22 के अंतर्गत ये कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को बिना कारण बताएं किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है। और इसी अनुच्छेद के खंड 2 में कहा गया है, ये 1 है और ये 2 है। 2 में कहा गया है कि उसे 24 घंटे के अंतर्गत, उसे 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। इसमें एक चीज़ ये ध्यान में रखना है, 24 घंटे की जो बात कही गई है, अगर किसी भी व्यक्ति को कहीं पर गिरफ्तार किया जाता है और उसकी दूरी जो मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुत करने की काफ़ी दूर है, तो यात्रा में लगने वाले समय को निकालने के बाद 24 घंटे की है। मान के चलिए कि किसी व्यक्ति को स्थान ए पर गिरफ्तार किया जाता है और उसे स्थान बी पर ले जाया जाता है। तो ए से बी के बीच में अगर 5 घंटे की दूरी है, 5 घंटा समय लग रहा है, तो वो 5 घंटा टोटल दूरी समय में से घटा दिया जाएगा और वो 24 घंटा होना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि जाने में लगने वाले समय को निकाल करके बाकी 24 घंटे के अंतर्गत उसे न्यायिक मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा, जो मामले की सुनवाई करेंगे। इसमें यह भी व्यवस्था की गई है कि उस व्यक्ति को अपने पसंद के विधि परामर्शदाता से, किसी भी प्रकार के विधि व्यवसायी से अपने परामर्श लेने से वंचित नहीं किया जाएगा। यानी कि कोई विधि व्यवसायी का मतलब वकील से होता है, वो अपने पसंद का कोई वकील होगा जिससे अपने मामले में किसी भी प्रकार की जो है अपेक्षा करेगा, किसी भी प्रकार का जो है कोई सलाह मशविरा करेगा जिससे अपने वो बचाव कर सकता है। तो इस तरीके से यहाँ पर कारण बताने की बात कही, इसमें 24 घंटे के अंतर्गत उसे न्यायिक मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा और उसे किसी वकील से परामर्श और बहस और विचार विमर्श करने से नहीं रोका जाएगा। इसी अनुच्छेद के पार्ट 3 के अंतर्गत ये व्यवस्थाएं की गई जो अभी हम लोग चर्चा कर रहे थे, दांडिक निरोध और निवारक निरोध। तो यहाँ पर जो ये व्यवस्थाएं की गई हैं उसको कारण बताना पड़ेगा, 24 घंटे के अंदर प्रस्तुत करने पड़ेगा। ये हम लोग निवारक दांडिक निरोध के संदर्भ में था, लेकिन निवारक निरोध के संदर्भ में ऐसी छूट नहीं है। जो ये दोनों व्यवस्थाएं की गई हैं, ये निवारक निरोध, ये दोनों जो व्यवस्थाएं की गई हैं वो निवारक निरोध और इसी तरीके से शत्रुदेश, निवारक निरोध या शत्रुदेश, इन दोनों ही प्रकार के स्थिति वाले लोगों को ये दोनों छूट नहीं दिया जाएगा। इसीलिए पूर्व में हमने दांडिक निरोध और निवारक निरोध के अंतर्गत चर्चा किया। कहने का मतलब यह है कि निवारक निरोध या शत्रुदेश के लोगों के ऊपर ये सुविधाएं प्राप्त नहीं होंगी। 4 में कहा गया है कि इसे 3 माह से अधिक, कहने का मतलब ये इससे संबंधित जो प्रकरण होंगे उसे 3 माह में निस्तारित करना होगा। 3 माह से अधिक उसे निरुद्ध नहीं किया जा सकता है, जेल में नहीं रखा जा सकता, बशर्ते कि इस कार्य के लिए गठित जो जांच दल है या बोर्ड है वह बोर्ड ऐसा करने के लिए अनुमति या प्रतिवेदन न दे। कहने का मतलब अगर कोई बोर्ड बना है और वो कह देता है कि 3 माह से अधिक समय तक के लिए इसे निरुद्ध किया जाए तो उसे किया जा सकता है, तो उसके बोर्ड के प्रतिवेदन पर ही ऐसा किया जा सकता है। हाँ, उसमें भी एक शर्त यह है कि बोर्ड में उच्च न्यायालय की न्यायाधीश की योग्यता रखने वाले व्यक्तियों से बने होना चाहिए। उस बोर्ड का बनना इस आधार पर हो कि उस बोर्ड में उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने की योग्यता हो। जो भी व्यक्ति उस बोर्ड में शामिल हैं उनके पास उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने की योग्यता हो और उस बोर्ड के द्वारा ऐसी रिकमेंडेशंस दी जा रही है तो उसे 3 माह से अधिक के लिए रखा जाएगा। इसी तरीके से 5 में कहा गया है कि अगर ऐसी कोई गतिविधि है जिसे 3 माह के लिए रखा गया है और 3 माह से अधिक समय तक के लिए बढ़ाया जा रहा है तो उसे सूचना दिया जाएगा।
उस व्यक्ति को। देखिए क्रमिक रूप से जो है संबंधित है। पहले दोनों में व्यवस्थाएं सामान्य लोगों के लिए है, लेकिन तीसरे में हमने शर्त लगा दिया कि निवारक निरोध के संदर्भ में नहीं दिया जा सकता। लेकिन फिर भी अगले में पुनः बताया गया कि ये 3 माह से अधिक नहीं हो सकता। फिर उसमें एक शर्त जुड़ेगी कि 3 माह से अधिक तभी किया जा सकता है जब बोर्ड के द्वारा ऐसा प्रतिवेदन आए और वो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की योग्यता रखने वाले व्यक्तियों से बना हो बोर्ड। और पुनः उसमें यह भी कहा गया अगले में आके कि उसे सूचना भी दिया जाएगा। लेकिन यहाँ फिर भी एक परंतु किसमें जोड़ा गया, एक शर्त जोड़ी गई कि वह लोकहित के विरुद्ध ना हो। अगर लोकहित में ऐसा करना आवश्यक नहीं होता है तो उसे सूचना नहीं दी जाएगी। तो कुल मिलाकर के लोकहित को यहाँ पे ज़्यादा प्रायोरिटी दी गई है। कहने का तात्पर्य ये व्यापक व्यवस्थाएं हैं जिसके अंतर्गत आप देख रहे हैं कि मौलिक अधिकार के एक स्वतंत्रता के पहलू को अभिव्यक्त करने का प्रयास किया गया है और प्रत्येक बिंदु पर मानव की गरिमा को बचाए रखने और बनाए रखने, उसको क्रियान्वित करने, उसको स्थापित करने का प्रयास किया गया है, बशर्ते कि कुछ कंडीशंस में जो कि राष्ट्र की एकता, अखंडता, लोकतंत्र, मानवीय मूल्य, सदाचार इत्यादि की भावनाएं हैं, अगर उसके आड़े आती हैं, उसमें बाधा उत्पन्न करती हैं, तो ये कुछ कंडीशंस हैं जिस पे उस पर रोक लगाया जा सकता है। इसी अनुच्छेद के अगले में जो है कहा गया है 6 में संसद को पावर दिया गया है। ये प्रश्न पूछा गया है पीसीएस में पूर्व में भी, और ये यहाँ पे बता रहे हैं कि संसद को जो है, संसद को अधिकार दिया गया है कि वो निवारक निरोध के संदर्भ में कोई भी कानून बना सकती है। अभी संसद के द्वारा कुछ कानून बनाए गए हैं जिस पे हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे, क्योंकि परीक्षा में भी ये पूर्व में पूछा गया है तो भविष्य में भी पूछा जा सकता है। इस तरीके से साक्षात्कार इत्यादि में भी यहाँ से सवाल पूछे जा सकते हैं, तो हम इस पर चर्चा करेंगे। सबसे पहला कानून जो निवारक निरोध के अंतर्गत है वो संसद के द्वारा 1950 ईस्वी में, 1950 ईस्वी में बनाया गया था, निवारक निरोध अधिनियम 1950, जो इसी भी प्रकार की व्यवस्था करती है। एक सामान्य प्रावधान था जो सबसे पहली बार 1950 ईस्वी में संसद के द्वारा निवारक निरोध अधिनियम के द्वारा बनाया गया था। इसे 1971 ईस्वी में जो है समाप्त भी कर दिया गया था। कुछ इसमें संशोधन करना था, कुछ आवश्यकताओं के अनुसार इससे जो है सारे कार्यों को सिद्ध नहीं किया जा सकता था, तो इसमें 71 में इसे समाप्त कर दिया गया। और पुनः जो है जाहिर सी बात अगर कोई समाप्त होगा तो उसके स्थान पर कोई ना कोई कानून इस पे लाना पड़ेगा, तभी हम उसके स्थान को या उसके उद्देश्य को पूरा कर पाएंगे। तो इसमें मीसा कानून पारित किया गया, इसको कहा जाता है maintenance of internal security act, maintenance of internal security act, MISA. 1971 ईस्वी में मीसा कानून बनाया गया। और इसके संदर्भ में एक और महत्वपूर्ण चीज है, वो ये है कि 1975 ईस्वी में जो इमरजेंसी लागू की गई है, इमरजेंसी लागू की गई है उसमें एक बहुत ही चुटीले अंदाज वाले व्यक्ति जो कि बिहार के जो है पूर्व के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, लालू प्रसाद यादव, उनकी गिरफ्तारी हुई थी। और इसमें सबसे इंटरेस्टिंग जो फैक्ट है वो यह है कि जेल में रहने के दौरान उन्हें पुत्री प्राप्त हुई, उनके घर में पुत्री आई तो उसका नाम चूंकि मीसा एक्ट के अंतर्गत उनकी गिरफ्तारी हुई थी तो उन्होंने उसका नाम ही मीसा रख दिया था। तो इस नाम के पीछे ये कहानी है कि 1971 में जो मीसा कानून बना और इसका क्रियान्वयन जो है 1975 ईस्वी में इमरजेंसी के दौरान किया गया और इस आधार पर उन्होंने अपनी लड़की का नाम भी मीसा रख दिया था। तो इस तरीके से देखा जाए तो 1971 ईस्वी में मीसा कानून लाया गया, यह भी एक प्रकार का निवारक निरोध कानून है। अभी हम 1974 पर आते हैं। विदेशी मुद्रा संरक्षण एवं तस्करी निरोध अधिनियम। विदेशी मुद्रा संरक्षण यानी कि विदेशी मुद्रा का संरक्षण किया जाएगा एवं उसके तस्करी पर रोका जाएगा, अर्थात उसको एक लाइन में अगर कहा जाए तो विदेशी मुद्रा संरक्षण एवं तस्करी निरोध अधिनियम, ये 1974 में लाया गया, संसद के द्वारा बनाया गया कानून है। यह भी एक प्रकार का निवारक निरोध के अंतर्गत आता है। ध्यान में आपको होना चाहिए कि 1973 ईस्वी में फेरा बनाया गया था। ये जब हम लोग इकोनॉमिक्स की क्लासेस लेंगे तो उसमें आपको देखने को मिलेगा फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेटिंग एक्ट, इसी के आधार पर ये भी व्यवस्थाएं व्यवहार में संसद के द्वारा बनाई गई। फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेटिंग एक्ट के साथ साथ 1974 ईस्वी में विदेशी मुद्रा का संरक्षण एवं तस्करी निरोध अधिनियम जो कि 1974 के रूप में बनाया गया था। और इसी तरीके से 1980 पर आते हैं, इसमें दो कानून बनाए गए। 1980 में एक पहला कानून बनाया गया रासुका, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून, बहुत ही महत्वपूर्ण कानून है रासुका की व्यवस्थाएं, और ये समय समय पर क्रियान्वित हुई हैं। तो रासुका भी एक प्रकार का अगर देखा जाए तो निवारक निरोध कानून है। और इसी तरीके से 1980 में ही आवश्यक वस्तु से संबंधित कानून बनाए गए थे कि कालाबाजारी एवं आवश्यक वस्तु प्रदाय अधिनियम, कालाबाजारी नियंत्रण एवं आवश्यक वस्तु प्रदाय अधिनियम 1980 बनाया गया था। यह भी अगर किसी भी प्रकार के अपराध होने की संभावना उसको रोकने के लिए था, जनहित से जुड़ा हुआ मामला था, लोगों के खाद्यान्न यानी कि जीवन यापन के लिए जो महत्वपूर्ण मूलभूत सुविधाएं हो सकती थी वो इसके अंतर्गत प्रदान किए जाते थे। तो अगर उससे कोई उल्लंघन किया जाता था नियम का तो उस पर भी दंड का व्यापक प्रावधान था। तो 1980 ईस्वी में कालाबाजारी नियंत्रण एवं आवश्यक वस्तु प्रदाय अधिनियम पारित किया गया था। 1985 ईस्वी पर हम लोग आते हैं। 1985 टाडा, एक नाम सुना होगा TADA, terrorism and disruptive activities, terrorism यानी कि आतंकवाद एवं विध्वंसक गतिविधि नियंत्रण अधिनियम, टेररिज्म एंड डिसरप्टिव एक्टिविटीज। तो इन प्रकार के जो आतंकवादी एवं विध्वंसक गतिविधियां थी उसको रोकने के लिए ये कानून बनाया गया था। खैर इसे 1995 ईस्वी में समाप्त कर दिया गया। तो इस तरीके से 1995 ईस्वी में यह कानून बनाया गया था। 1988 में नशीले पदार्थों के संदर्भ में, जिसको स्वापक पदार्थ विक्रय व्यापार नियंत्रण अधिनियम था, यानी कि कोई भी नशीले पदार्थ से संबंधित हो, जो कि ये मानव के स्वास्थ्य से जुड़ा हुआ था, जो कि किसी न किसी रूप में मानवीय गरिमा को स्थापित करता है, और ये गतिविधियां जो हैं, जो नशीले पदार्थ हैं, इंटॉक्सिकेटेड जो प्रोडक्ट्स हैं, वो मानव स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव डालते हैं, इसलिए उसको, उसकी गतिविधियों को, उसके खरीद फरोख्त को, व्यापार को रोकने के लिए स्वापक उसको शब्द एक प्रयोग किया गया है, नशीले पदार्थ व्यापार नियंत्रण अधिनियम पारित किया गया। और लास्ट में जो है वो 2002 ईस्वी में पोटा कानून लाया गया था। 2002 ईस्वी में पोटा कानून लाया गया था, प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म एक्ट, आतंकवाद निरोधक अधिनियम, ये 2002 में लाया गया था। खैर इसे 2004 ईस्वी में बाद में समाप्त भी कर दिया गया था। तो इस तरीके से आपने देखा कि समय समय पर संसद के द्वारा अलग अलग कानून बनाए जाते रहे हैं जो निवारक निरोध की भावना को अभिव्यक्त करते हैं और जो मानव के गरिमा को स्थापित करने के लिए, उसके सम्मान को स्थापित करने, उसके मूल्यों को स्थापित करने के लिए अलग अलग आयामों को अभिव्यक्त करते हैं। उन आयामों को नियंत्रित करने के लिए ये कानून समय समय पर बनाए जाते रहे हैं। तो इस तरीके से आज के इस लेक्चर में मौलिक अधिकार के इस टॉपिक के अंतर्गत हम लोगों ने समानता के साथ साथ स्वतंत्रता, यानी कि अनुच्छेद 19 से लेकर के अनुच्छेद 22 के अंतर्गत स्वतंत्रता के विभिन्न आयामों को देखा। उम्मीद करते हैं कि इस टॉपिक के माध्यम से आप लोगों को एक बेहतर समझ विकसित हुई होगी। आप इसके साथ साथ अपने अन्य टॉपिक्स का, अपने अन्य विषयों का बेहतर ढंग से अध्ययन करते रहिए। पुनः अगले क्लास में हम एक नए लेक्चर के साथ आप लोगों से मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।